Hello everyone, welcome back to my channel Priya Loves Kitchen. आज मैं लेके आई हूँ Oats Cake की रेसिपी जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और वेट लॉस में भी ना बहुत ज़्यादा काम आता है। तो जल्दी जल्दी से देखते हैं इसका इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले ना हम यहाँ पे जो मोल्ड में बनाएंगे उसको ग्रीस कर लेते हैं और बटर पेपर लगा के भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि डीमोल्डिंग टाइम पे ना हमें आसानी हो। तो यहाँ पे मैंने रेक्टेंगल वाला मोल्ड लिया, आपके पास जो अवेलेबल है आप उसमें बना सकते हैं। नॉर्मल टिन के डिब्बे में भी, टिफ़िन के डिब्बे में भी बना सकते हैं। तो ये अच्छे से हमने मोल्ड को ग्रीस करके रख लिया। अब हम इसे साइड रख देते हैं। अब ये ना हम blender में बनाएंगे और इसे हम ओट्स से बना रहे हैं। तो यहाँ पे हम लेंगे डेढ़ कप ओट्स blender में, one and half cup oats लेंगे। ये इंस्टेंट ओट्स है। और उसके बाद one fourth cup cocoa powder इसमें डालेंगे। ये अनस्वीटेंड कोकोआ पाउडर है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा लेंगे और एकदम पिंच ऑफ सॉल्ट लेंगे। अब इसका एकदम फाइन पाउडर हमें बनाना है, तो हाई स्पीड में हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से घुमा लेंगे। तो देखिए इसका अच्छे से फाइन पाउडर बन गया। अब हम इसको निकाल लेते हैं एक बोल में। तो ये हमारा वेट इंग्रेडिएंट्स बन गया है। अब हम एकदम राइप बनाना इसके लिए यूज़ करेंगे और जो ब्लैक वाला हो, ब्लैक पार्ट हो जाता है ना, वो बनाना यूज़ करें तो बहुत बढ़िया है क्योंकि उससे नेचुरल स्वीटन आता है। और उसके बाद हम इसमें लेंगे हाफ कप चीनी। इसकी जगह आप ब्राउन शुगर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर जैगरी भी यूज़ करेंगे। अगर जैगरी यूज़ कर रहे हैं तो आधा कप और दो टेबल स्पून थोड़ा और यूज़ करें। और इसका हम इस तरह से बिल्कुल फाइन इस तरह से बना लेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप जितना तेल। फिर से इसे एक बार घुमा लेंगे। तो ये हमारा वेट बैटर भी बन के तैयार हो गया है, बनाना वाला वेट बैटर बन के तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून जितना विनेगर और एक टीस्पून जितना ही वेनिला एसेंस डालेंगे। इन सारी चीज़ों को पहले तो हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा वेट बैटर बन के तैयार हो गया है। अब जो हमने ड्राई ओट्स वाला बैटर बनाया था, पाउडर जो हमने फाइन पाउडर बना के रखा था, उसको ना इसमें धीरे धीरे ग्रेजुअली ऐड करेंगे, बैचेस में ऐड करेंगे, एक बारी में सारा हम ऐड नहीं करेंगे। और वेट और ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे बिल्कुल जब तक कि रिबन कंसिस्टेंसी ना आ जाए। अब जो भी प्रोसेस है नॉर्मल केक बनाने में जो प्रोसेस है ना वो है। तो इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। पहला बैच हमने मिला लिया, अब दूसरा बैच भी हम इसमें डाल देते हैं और वेट और ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम दूध नहीं डालेंगे, दूध की जगह हम पानी यूज़ करेंगे। नॉर्मल टैप रनिंग वाटर हम यूज़ करेंगे, गर्म या बहुत ज़्यादा चिल्ड नहीं, टैप रनिंग वाटर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं आधा कप जितना पानी और इसे थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी इसमें एक बारी में ऐड नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और एक स्मूथ बैटर बना लेंगे, लम्प्स फ्री बैटर बना के तैयार करेंगे।
तो देखिए इसमें अच्छे से ये बैटर तैयार हो गया है हमारा, कोई भी लम्स अब इस बैटर में नहीं है और बिल्कुल रिबन गिर रहा है तो रिबन फॉर्म हो रहा है। तो बस यही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए हमारे बैटर का। तो ये हमारा बैटर बन के तैयार हो गया है। इसमें ना हमें आधा कप से दो टेबल स्पून पानी जितना लास्ट में बच गया था, मैं दिखाती हूँ, बस इतना ही पानी बचा है। तो आधा कप से इतना ही पानी हमें यूज़ हुआ है। अब जो मोल्ड हमने तैयार ग्रीस करके रखा था उसमें सारा बैटर डाल देंगे। ओट्स वाला केक खाने का ये फ़ायदा भी है ना कि इसको वेट लॉस में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और जो कि आपने देखा इसमें हम कोई भी फ्लावर ग्लूटेन फ्री बना रहे हैं, इसको कोई भी फ्लावर आटा या मैदा कुछ भी यूज़ नहीं करेंगे, फिर भी बहुत मॉइस्ट, बहुत सुपर सॉफ्ट केक बन के तैयार होता है। तो ये मैंने थोड़ा सा डार्क चॉकलेट डाल रही थी, बट वो इतना ज़्यादा हमारे यहाँ गर्मी है कि वो पूरा मेल्ट हो गया। तो उसके ऊपर से उसके बाद मैं ड्राई फ्रूट्स फाइनली चॉप करके इसके ऊपर से डालूँगी। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है या फिर अवेलेबल है उसको फाइनली चॉप करके इस तरह से ऊपर से टॉपिंग्स जैसा हम डाल देंगे, गार्निशिंग कर देंगे। सिर्फ चोको चिप्स से भी आप सजा सकते हैं और थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि ये सेटल हो जाए और एक्स्ट्रा एयर बबल्स हट जाए। यहाँ पे 10 मिनट पहले मैंने कढ़ाई को ना प्री हीट होने के लिए रख दिया था बिल्कुल लो फ्लेम पे। वो फ्लेम में रखें जिसमें बिल्कुल लो करने पे भी ना हल्का हल्का उबाल आता है, बस उस गैस पे इसको रखेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसे बेक करेंगे जब तक कि टूथपिक जो है हमारा क्लीन ना आए। स्क्वायर डो हम इसमें डालेंगे, बिल्कुल क्लीन आना चाहिए। तो लगभग 45 से 50 मिनट्स लग जाएगा इसे बेक होने में। तो ये ना 55 मिनट्स हो चुका है, मैंने 50 मिनट्स पे चेक किया था, वो नहीं हुआ था, तो 5 मिनट और बेक किया है इसको। अब हम इसमें स्क्वायर डालेंगे। स्क्वायर डालने के बाद ना देखिए बिल्कुल क्लीन आ रहा है, बहुत अच्छे से ये बेक हो गया है और फूल भी गया है ना काफ़ी अच्छे से। तो ये बहुत अच्छे से बेक हो गया है, अंदर से भी बिल्कुल क्लीन आ रहा है हमारा टूथपिक। तो बस इस मोमेंट में ना हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और जो हमारा मोल्ड है उसे बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये ठंडा हो गया। अब हम इसे डिमोल्ड कर लेते हैं। तो एक बार नाइफ़ को ना इसकी एजेस पे इस तरह से घुमा लेते हैं ताकि डिमोल्ड करते वक्त ये आसानी से निकल जाए। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। थोड़ा सा ऊपर से टैप करेंगे ताकि वो इजीली निकल जाए। इसका जो बटर पेपर है वो हम हटा देते हैं।
इसे जैगरी से भी बनाएंगे ना तो बहुत स्वादिष्ट बनता है और वो भी बहुत हेल्दी बनता है। तो अब मैं दिखाती हूँ आपको कितना अच्छा इसमें जाली फॉर्म हुआ है। बहुत ही स्पंजी, बहुत ही सुपर सॉफ्ट केक बन के तैयार होता है। बिल्कुल भी कोई नहीं पकड़ पाएगा ना कि इसे हमने बिना किसी आटा या मैदे का बनाया है। ओट्स का है ये केक, बहुत स्वादिष्ट बनता है। अब मैं पीसेस में कट करके दिखाऊंगी कि अंदर से भी कितने अच्छे से जाली फॉर्म हुआ है इसमें। सारा हम पीसेस में कट कर लेंगे इसको। ये लोफ केक मैंने बनाया, आपको चाहिए तो स्क्वायर या सर्कल किसी भी मोल्ड में आप इसको बना सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से इसमें जाली फॉर्म हुआ है, बहुत अच्छे से जाली फॉर्म हुआ है। बहुत ही स्पंजी बन के ये केक तैयार हुआ है, बहुत हेल्दी भी है, तो आप कभी भी इसको खा सकते हैं और ना सबको बहुत पसंद आएगा, जो कि ये चॉकलेट फ्लेवर का है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching, enjoy.